तो सामने रहस्यमयी ये जो देख रहे हैं आप, ये रहस्यमयी सुरंग है वहाँ पर, और ये तहखाना है। ये सामने देखिएगा आप, ये उस समय का वजू खाना था। मतलब यहाँ पर जब नमाज पढ़ने आते होगे तो इसमें पानी भरा जाता होगा उस कुएँ से जो वहाँ कुआँ है। ये सामने सीढ़ियाँ है, देखो किस तरह की है, जिसपे एक ही आदमी आराम से चढ़ सकता है बस। सामने आप दरवाजे की बनावट देख सकते हैं जो एंट्री गेट का है। तो देखिएगा इसमें सिल के पत्थर लगे हुए हैं और छत बनी हुई है डाट की। ये नक्काशी उसी दौर की है जब यहाँ पर मुगलिया दौर था, और आज भी 250 सालों से भी कितनी अच्छी लग रही है। अपने दीवार पे हमें साफ नजर आ रही है कुरान की आयतें लिखी हुई, जो उसी समय की है और उसी टाइम को दर्शा रही है। देख सकते हैं आप, पहले इस मस्जिद के जर्रे जर्रे पर कुरान की आयतें लिखी हुई नजर आती थी। और सामने देख सकते हैं आप, ये भी एक मेहराब नज़र आ रही है हमें यहाँ पर, जो खूबसूरत मेहराब दिखाई देती है। लेकिन यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं, हिंदू लोग हैं, इस मस्जिद की देखरेख करते हैं। इसके अंदर से जाने का रास्ता था इसके ऊपर मस्जिद के इन गुंबदों के पास, लेकिन अब ऊपर जाने का रास्ता गायब है। और इस सुरंग में से बताया जाता है कि मुगलिया दौर का आज भी खजाना रखा हुआ है। और यहाँ पर एक काला नाग कोबरा रहता है। मेहमान खाना है उसी समय का, जब यहाँ पर दूर दूर से लोग आते थे दूसरे प्रांत से, तो यहीं पर ठहरा करते थे। और अब हम बढ़ रहे हैं उस रहस्यमय कुएं की ओर, जिसके बारे में सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक बार फिर से मेरे YouTube channel M Kalyan vlog में स्वागत है। तो आज फिर आ गया हूँ मैं एक नए vlog लेकर, और आज आ गया हूँ मैं एक रहस्यमयी ये वीरान मस्जिद, जो करीब 250 वर्ष पुरानी बताई जाती है। और ऐसा बताया जाता है कि मुगलों के समय की थी। और आज देखिए क्या हालत है इसकी, देख सकते हैं। ये मुगल कालीन मस्जिद बताई जाती है और इसका रहस्य बहुत ही और इतिहास भी रोचक है, जो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। आप मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहना। वहाँ पे देखिएगा मेरे पीछे कुआं है प्राचीन समय का, और उस कुएं के बारे में एक बहुत ही रोचक बात है जो मैं कुएं के पास जाकर आपको बताऊंगा। यहाँ सामने देख सकते हैं ये रहस्यमयी तहखाने हैं उसी समय के, प्राचीन समय के। यहाँ पर देखे, अंदर जाकर दिखाता हूँ। देख सकते हैं आप, वहाँ पर उस समय वहाँ पर आदमी रहते होंगे जब यह मस्जिद आबाद रहती होगी। तो सामने रहस्यमयी ये जो देख रहे हैं आप, ये रहस्यमयी सुरंग है वहाँ पर, और ये तहखाना है, देख सकते हैं। ये सारे कमरे बेसमेंट में बने हुए हैं, अगर हम अंदर गए तो अंदर खो जाएंगे, इस तरह बने हुए हैं कमरे। इस मस्जिद में चारों तरफ ये देख सकते हैं लाखोरी ईंटें लगी है बारीक बारीक। और ये सामने से व्यू देखिएगा मस्जिद का, इस पे 3 गुम्बद है बहुत बड़े आकार की, और इस साइड एक मीनार है, इस साइड भी एक मीनार थी जो टूट चुकी है, और सामने एंट्री गेट है। ऊपर चलते हैं। और ये सामने देखिएगा आप, ये उस समय का वजू खाना था। मतलब यहाँ पर जब नमाज पढ़ने आते होगे तो इसमें पानी भरा जाता होगा उस कुएँ से जो वहाँ कुआँ है, और यहाँ पर बैठ कर में हाथ पैर धोते होगे। तो ये वजू खाना है। और सामने देखिए वहाँ पानी निकलने का जुगाड़ आज भी दिखाई देता है, ये देखो।
तो ये ठीक सामने से व्यू है इस मस्जिद का, देख सकते हैं कितनी विशाल और ऐसे में ही मस्जिद नज़र आती है। अंदर भी जाने की कोशिश करेंगे हम, आपको दिखाएंगे अंदर से भी। पहले आप सामने से भी देखिएगा। और ये जो सामने जो आप देख रहे हैं ना, ये इसका एंट्री गेट था, मुख्य द्वार, उस साइड से अंदर आया जाता होगा। तो ये जो मस्जिद है करीब 3.5 बीघा एकड़ में फैली हुई है, जिसमें बड़े बड़े यहाँ पर गुंबद थे। एक इस साइड देख रहे हैं आप सामने, और एक साइड देख रहे हैं, ये गुंबद था उसमें। और इसकी ये छत बची है थोड़ी बहुत ही, ऊपर चढ़कर दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये सामने सीढ़ियाँ है, देखो किस तरह की है, जिसपे एक ही आदमी आराम से चढ़ सकता है बस। तो मैं ऊपर चढ़ रहा हूँ। तो ये देखिए, ये बचा है कुछ हिस्सा इसका छत का, जो इसका मेन एंट्री गेट है उसका। सामने आप दरवाजे की बनावट देख सकते हैं जो मेन एंट्री गेट का है। तो देखिएगा इसमें सिल के पत्थर लगे हुए हैं और छत बनी हुई है डाट की। और देखिए कितनी मजबूत नज़र आ रही है अभी भी, देख सकते हैं। इस प्राचीन मस्जिद का निर्माण सन 1760 ईस्वी में मोहम्मद शाह द्वितीय के समय में कराया गया था। 250 वर्ष बीतने के बाद भी यहाँ पर मुगलों की निशानियाँ आज भी मौजूद है, जिसे लोग देखने आते रहते हैं। यह एक ऐतिहासिक और प्राचीन मस्जिद है। तो अब ठीक चलते हैं हम मस्जिद के सामने। तो मस्जिद के सामने आने पर हमें सामने दिखाई देती है मेहराब, जिसमें इमाम साहब उस समय खड़े होते होंगे जब नमाज अदा की जाती होगी। और सामने नक्काशी देखिएगा मुगलिया दौर की आज हमें नज़र आ रही है और कितनी शानदार नज़र आती है। तो ये देख सकते हैं, ये नक्काशी उसी दौर की है जब यहाँ पर मुगलिया दौर था, और आज भी 250 सालों से भी कितनी अच्छी लग रही है। और यहाँ सामने से नज़र आ रही है हमें तीन मेहराबें, और सामने प्लस्तर हुआ है इस समय का, देख सकते हैं, जिसे उड़द की दाल और सिरे से मिलाकर यहाँ पर प्लस्तर किया गया है। और सामने है ये मीनार जो फिलहाल टूटी हुई नज़र आ रही है। और ये सामने है जो बरामदा है मस्जिद का, उसके सामने की छत दिखाई देती है। देखिएगा कैसे एक ईंट से ईंट को जोड़कर छत बनाई दी गई है। और सामने हमें मेहराबें नज़र आ रही है, वही जहाँ भी इमाम साहब खड़े होते होंगे। और सामने दीवार पे हमें साफ नज़र आ रही है कुरान की आयतें लिखी हुई, जो उसी समय की है और उसी टाइम को दर्शा रही है। देख सकते हैं आप, पहले इस मस्जिद के जर्रे जर्रे पर कुरान की आयतें लिखी हुई नज़र आती थी, स्थानीय लोगों का ऐसा ही कहना है। सामने देख सकते हैं। और ठीक बीच की गुंबद है, उसकी ये छत देखिएगा डाट की है, जिसमें बारीक ईंटें और गारा मिलाकर बनाई गई है। और सामने देख सकते हैं आप, ये भी एक मेहराब नज़र आ रही है हमें यहाँ पर, जो खूबसूरत मेहराब दिखाई देती है।
तो सामने देख सकते हैं आप, उस समय की यहाँ पर कोई अलमारी होगी, एक यहाँ पर होगी, सामान रखा जाता होगा। और ये सुंदर मेहराब है ऊपर, और एक मेहराब है यहाँ पर है जिससे कि इसमें रोशनी हवा आती होगी अंदर। और एक यहाँ पर देखिए अलमारी उस समय की, और ये यहाँ पर। और साइड से मस्जिद का व्यू देखिएगा, हमें सामने दो गुंबद नजर आ रही है और एक मीनार, और सामने रोशनदान नजर आ रहा है जिससे कि इसमें हवा और रोशनी अंदर जाती होगी। और नीचे से बिल्कुल जर्जर हो चुकी है, खंडर हो चुकी है मस्जिद, जो आप सामने देख रहे हैं। स्थानीय लोगों का यह कहना है कि यह मस्जिद कभी की नष्ट हो चुकी होती, लेकिन यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं, हिंदू लोग हैं, इस मस्जिद की देखरेख करते हैं और इसकी देखभाल करने के बाद ये जो अवशेष बचे हैं उन्हीं के कारण बचे हुए हैं, नहीं तो यह प्राचीन मस्जिद कभी की नष्ट हो गई होती। यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि सरकार अगर इस पर ध्यान दे तो यह मस्जिद एक खूबसूरत पर्यटन स्थल के रूप में देखी जा सकती है। और ये ठीक सामने हमें एक मेहराब नजर आती हुई, जो नीचे से बिल्कुल खोखली और खंडर हो चुकी है, कभी भी नीचे ढा सकती है। देख सकते हैं क्या हाल हो चुका है इसका, जो बारीक लाखों ईंटों से बनाई गई थी। एक इस साइड है, एक उस साइड दिखाई थी मैंने। और सामने में दो गुंबद नजर आ रही है और साइड में दिख रही है हमें एक मीनार। और जो ये मीनार है इसके अंदर से जाने का रास्ता था इसके ऊपर मस्जिद के इन गुंबदों के पास, लेकिन अब ऊपर जाने का रास्ता गायब है। और यहाँ इस प्राचीन मस्जिद में अंदर आने पर ये देखिएगा, ये छोटी छोटी दीवारें नजर आती है जो लाखोरी बादशाह ईंटों से बनाई गई है। और सामने जो छत है वे भी बादशाही लाखों ईंटों से बनाई गई है, एक ईंट को एक ईंट से जोड़कर, जो देखने में कितनी प्यारी लगती है। और सामने रोशनदान जिससे कि हवा रोशनी अंदर आती होगी। और ये जो है ये एक पिलर है जिस पर यह मस्जिद टिकी हुई है। देख सकते हैं ये पिलर है जो आपस में जोड़ रखे हैं। और यहाँ ठीक सामने देखिएगा, यहाँ पर यह सुरंग है रहस्यमय, और इस सुरंग में से बताया जाता है कि मुगलिया दौर का आज भी खजाना रखा हुआ है। और यहाँ पर एक काला नाग कोबरा रहता है जो उस खजाने की रक्षा करता है। और ये जो सामने आ रहा है नज़र, ये है मेहमान खाना। ये मेहमान खाना है उसी समय का, जब यहाँ पर दूर दूर से लोग आते थे दूसरे प्रांत से, तो यहीं पर ठहरा करते थे। तो ये मेहमान खाना बनाया गया है जिसमें दो हमें मेहराबें नज़र आ रही हैं, सामने देख सकते हैं। और ये जो मेहमान खाना है, हम इसमें अंदर जाने की कोशिश करना चाह रहे हैं, लेकिन अंदर नहीं जा सकते क्योंकि इसमें जाने का रास्ता बिल्कुल नष्ट हो चुका है। अंदर फिलहाल क्या आप तक क्या हो, इसलिए अंदर नहीं जा सकते फिलहाल। और अब हम बढ़ रहे हैं उस रहस्यमय कुएं की ओर, जिसके बारे में सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ, हम देखिए, ये है वही रहस्यमय कुआं मुगलिया दौर का। इस कुएं के बारे में सब बताया जाता है कि आज़ादी के समय जब यहाँ पर मारकाट हुई भारत में, तब बहुत से लोगों ने इसमें कूद कर अपनी जान दे दी थी। तो यह कुआं वही है, उसी समय का बताया जाता है। और देखने में कितना रहस्यमय डरावना नजर आ रहा है, देख सकते हैं। इसकी जो बुनियादें हैं कितनी चौड़ी चौड़ी है और कितना ही ये चौड़ा कुआं है और कितना विशाल है। तो इसमें बहुत से लोगों ने अपनी जान दे दी थी। जब बंटवारा हुआ भारत का, उस समय दौरान लड़ाई हुई आपस में, तो उस समय यहाँ पर लोग कूदे थे इस कुएं में और उन्होंने अपनी जान दे दी। दोस्तों, ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।